कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जिन्हें कभी भी अकल नहीं आती है। ऐसा ही कुछ चल रहा है इस वक्त पड़ोसी के साथ। आर्मेनिया और भारत के बीच में डील से इस तरीके से परेशान हुआ कि अज़रबैजान पहुंचा पाकिस्तानी जनरल और उसके बाद पाकिस्तानी पीएम जो केयर टेकर है, उन्होंने क्या बात कही है, जानेंगे कश्मीर और गाजा को लेकर क्या बात हो रही है। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, इतना बड़ा झटका चाइना को पहले कभी नहीं लगा था। चाइना की सबसे बड़ी, सबसे दिग्गज कंपनी के साथ कुछ ऐसा हुआ है जिसे कहेंगे कि चाइना की रीढ़ की हड्डी टूट गई है। और इसमें कौन-कौन से देश हैं जिम्मेदार, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक तस्वीर देख रहे हैं आप, ये तस्वीर पाकिस्तान की है और पाकिस्तान में दूतावास की है। अज़रबैजान के एम्बेसडर खजर फहादोव ये एक केक काट रहे हैं और इनके साथ में खड़े हैं कौन, caretaker information minister Murtaza Solangi. और ये केक क्यों काटा जा रहा है ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये केक काटा जा रहा है विक्ट्री डे अज़रबैजान का सेलिब्रेट करने के लिए, विजय दिवस मनाने के लिए ये केक काटा जा रहा है। और इसमें पाकिस्तान के सारे बढ़िया बढ़िया बड़े बड़े लोग हैं। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की एक नामी होटल में ये सारा आयोजन भी किया गया था। अब जहां एक तरफ ये सब कुछ हुआ तो वहीं विक्ट्री डे को लेकर एक परेड का आयोजन भी किया गया अज़रबैजान की तरफ से, और ये अज़रबैजान में हुआ था। अज़रबैजान में इस परेड में अज़रबैजान के प्रेसिडेंट की तरफ से वाहवाही लूटी गई और कहा गया कि देखो हमसे जो है ना अब कोई पंगे लेने से पहले सौ बार सोचेगा, अब हम वैसे नहीं हैं, ऐसे नहीं हैं, हम बहुत ताकतवर हैं, हमसे मजाक करने की कोई हिम्मत नहीं करेगा। बात तो बढ़िया है, अज़रबैजान ने हराया है आर्मेनिया को, ये सच है, और नागोर्नो काराबाख पर कब्जा किया है, ये भी बहुत बड़ा सच है। लेकिन आपको बता दें, अज़रबैजान और आर्मेनिया की लड़ाई अकेले अकेले की नहीं थी। यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। अज़रबैजान के साथ पाकिस्तान भी था, अज़रबैजान के साथ इजराइल के हथियार भी थे और अज़रबैजान के साथ तुर्की भी था। लेकिन आर्मेनिया अकेला पड़ गया था। आर्मेनिया ने ट्रीटी साइन की थी रूस से, पर रूस ने भी साथ नहीं दिया था। रूस के जो सुखोई विमान थे वो विमान भी काम नहीं आए थे। तो कुल मिलाकर यहाँ पर अकेला पड़ गया था आर्मेनिया। अब आर्मेनिया क्या कर रहा है, अब आर्मेनिया भी एक तिकड़ी ढूंढ रहा है, ईरान के साथ दोस्ती कर रहा है, भारत के साथ दोस्ती कर रहा है, भारत से पिनाका रॉकेट और भी सारे हथियारों को खरीदने की कोशिश कर रहा है, खरीद भी रहा है, एंटी ड्रोन सिस्टम खरीद रहा है और दूसरी तरफ ईरान के चाबहार प्रोजेक्ट में एंट्री लेने की कोशिश भी कर रहा है। ये भी हम लोग सब देख रहे हैं। यहाँ तिकड़ी, एक तिकड़ी यहाँ तैयार हो रही है। भारत क्यों मदद कर रहा है? तो भारत के भी अपने हित हैं। तुर्की के खिलाफ, अज़रबैज़ान के खिलाफ भारत को भी एक साथ चाहिए तो ग्रीस और आर्मेनिया से बेहतर कौन होगा? पर आपको बता दें अभी क्या हुआ है, एक मीटिंग चल रही है उज्बेकिस्तान में और ये जो केयर टेकर पीएम है वो पहुंचे हैं। जैसे ही पहले डील की बात हुई थी, अचानक से जनरल मुनीर को क्या सूझा, वो दौड़ गए सीधे अज़रबैज़ान और वहां जाकर मुलाकात करके आए। अगर अज़रबैज़ान से पाकिस्तान मुलाकात करके आता है तो जाहिर सी बात है वो कश्मीर के लिए फेवर मांगेगा, मदद मांगेगा, इसी चीज़ के लिए हो जाएगा। अब यहाँ पर कक्कर की मुलाकात होती है अज़रबैज़ान के प्रेसिडेंट से और यहाँ पर दोनों में बातचीत होती है गाजा को लेकर भी, कश्मीर को लेकर भी। जहाँ पाकिस्तान ने आर्मेनिया को धमकाते हुए कहा कि देखो भैया, हम नागोर्नो काराबाख के लिए साथ खड़े हैं अज़रबैज़ान के, खुल्लम खुल्ला। तो वहीं अज़रबैज़ान ने भी बोला होगा कि कश्मीर के मामले में हम भी खड़े हैं खुल्लम खुल्ला। लेकिन यहाँ मामला अब पलट रहा है, अज़रबैज़ान को कहीं मुश्किल न पड़ जाए। क्यों? ये जो पूरा खेल था ना, इस खेल में सबसे अच्छी भूमिका किसने निभाई थी? इजराइल के हथियारों ने, जो इजराइल ने दिया था अज़रबैज़ान को। और अभी क्या हो रहा है, तुर्की और इजराइल के बीच टेंशन हो रहा है और ये टेंशन कहीं लेके ना डूब जाए अज़रबैज़ान को। क्यों? तुर्की के चक्कर में आकर यहाँ पर अज़रबैज़ान ने भी इजराइल के खिलाफ बयान देना शुरू कर दिया है। और आपको बता दें, सब तो बड़े बड़े दिग्गज यहाँ से निकल लिए, यूएई, सऊदी इस मामले में पीछे हट गए। पर अब कहीं ऐसा ना हो कि अगली बार जब अज़रबैज़ान हथियार मांगे तो अज़रबैज़ान के लिए मुश्किलें खड़ी हो। खैर, जहां भारत को लगने लगेगा कि अब चीज़ें ज़्यादा होने लगी है ना, तो सच मानिए मुझे ऐसा लगता है कि भारत इजराइल से ज़रूर बात कर लेगा कि हाँ भैया, इसे देना है हथियार कि नहीं देना है। पर जब तक भारत को लगता है कि नहीं ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, तब तक अज़रबैज़ान को मदद मिलेगी। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ कहते हैं बहुत अहंकार, बहुत भरोसा इंसान को लेकर डूब जाता है और ऐसा ही होता है देशों के साथ भी। जो देश ये सोचते हैं कि हम ही हैं और हमारे अलावे कोई नहीं है, वो देश इसी तरीके की मुश्किल में फंसते हैं। अभी देखिए क्या हो रहा है ना, सेमीकंडक्टर।
यानी एक ऐसी चीज़ जो दुनिया में हर जगह हर चीज़ के लिए लगभग जितने इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, एयरक्राफ्ट कैरियर है, ड्रोन है, घर में चल रहा कंप्यूटर है, घड़ी है, कहीं भी ज़्यादातर देखेंगे आप सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल हो रहा है इलेक्ट्रॉनिक आइटम के लिए। अब इसमें एक युद्ध चल रहा है दोनों दिग्गजों के बीच में, चाइना के बीच में भी और अमेरिका के बीच में। चाइना के ऊपर प्रतिबंध ठोक दिए अमेरिका ने। अमेरिका ने अपने हाई टेक्नोलॉजी को चाइना को एक्सेस ही नहीं देना शुरू किया। अब चाइना के लिए रूल्स जैसे ही टाइट करने शुरू कर दिए, खास तौर पर एडवांस चिप पर, वैसे ही वैसे चाइना के लिए दिखने लगी दिक्कतें। हालांकि चाइना ने कहा हमें फ़र्क नहीं पड़ता है, हम सब बना लेंगे। अब उल्टा क्या होने लगा, भारत जैसे देश जहां देखिए स्क्रीन पर एक आर्टिकल दो दशमलव सात पाँच बिलियन डॉलर की सेमीकंडक्टर फैक्ट्री बन रही है गुजरात में। ऐसा ही अमेरिका का एक और बड़ा सेमीकंडक्टर का कंपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है उड़ीसा में। माइक्रोन जैसी कंपनियां आ रही है और भी चीज़ें आ रही हैं। तो अमेरिका पुश करने लगा है, देने लगा है इन चीज़ों को भारत की तरफ और भारत की तरफ बढ़ा रहा है। भारत भी आगे बढ़ रहा है। दुनिया के कई ऐसे देश हैं जो सेमीकंडक्टर फील्ड में आगे बढ़ना चाह रहे हैं और यहाँ पर अब बढ़ती हुई चीज़ें दिख रही है। हुआ क्या था, साल 2020 में जो चाइना की सबसे टॉप की सेमीकंडक्टर कंपनी है ना, उसमें अमेरिका ने एक बैन लगा दिया था, इसे ब्लैक लिस्ट कर दिया था। किस चीज़ पर? इन्हें कहा था कि देखो इन्हें कुछ चीज़ें दो, लेकिन जो हमारी हाई एंड टेक्नोलॉजी है ये उसको मत देना। अब जो ये बात कह दी, शुरू में तो चाइना ने कहा नहीं दिया तो क्या हो जाएगा, पर हुआ। स्क्रीन पर इस आर्टिकल को देखिए क्या हुआ। चाइना की सबसे बड़ी चिप मेकर कंपनी SMIC, इसका प्रॉफिट 80% तक गिर गया है थर्ड क्वार्टर में। और ये एक बहुत बड़ा संकेत है चाइना की इकोनॉमी के लिए। सही बताऊं तो इस वक्त चाइना के लिए ना अच्छी खबर तो लगता है जैसे कि तरस जाए चाइना, ऐसे वाले हालात हैं, क्योंकि अच्छी खबर इकोनॉमी को लेकर आ ही नहीं रहे हैं। इस इकोनॉमी को कैसे संभाला गया है, ऐसा लगता है जैसे खुद में एक रिसर्च का विषय होगा कि हर जगह से निगेटिव चीज़ें ही क्यों आ रही हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।